अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Shabnoor Ali और आपका मेरे चैनल पर खुश आमदीद। अपनी अपनी लैंग्वेज में इस प्लांट को, इस फूल को हर कोई पहचानता है, जिसमें से कुछ नाम Mirabilis jalapa, four o'clock plant, Gule Abbas, Sandhya phool, संझा फूल, Marvel of Peru. एक महीने पहले जब बारिशों का सीज़न चल रहा था तब मैंने ये cutting नर्सरी से ली थी। इस cutting पर दो तरह के फूल आ रहे थे, पिंक और येलो। एक ही प्लांट था। अमेजिंग ये है कि उस पर दो तरह के फूल आ रहे थे। जिस प्लांटर में मेरी और भी कटिंग्स लगी हुई थी उसी में मैंने बस इसको लगा दिया था। मिट्टी तो थी, गोरी चोरी की cutting उसी में लगी थी, तब वो भी नहीं ग्रो हुआ था, तो मैंने इसीलिए इस cutting को भी उसमें लगाया था। थोड़े दिन बाद ही इसमें इस तरह के लीव्स नए नए आ गए थे। कैसी भी मिट्टी में ये प्लांट ग्रो कर जाता है आसानी से, बहुत Hardy plant होता है। पानी भी इसको ज़्यादा दे दीजिए तो भी चलता है और कम दे दीजिए तो भी ये प्लांट चलता है। पूरे साल ही ये प्लांट आपके पास रहता है। बस फ्लावरिंग थोड़े टाइम नहीं करता है जब ज़्यादा सर्दियाँ होती हैं, नवंबर दिसंबर जनवरी की। और फरवरी आते ही इसकी फिर से बड्स बनने लगती हैं, फिर से इसकी सूखी हुई ब्रांच पे पत्तियाँ आ जाती हैं और ये ब्लूमिंग करने लगता है। डे बाय डे होने वाली ग्रोथ आप देख रहे हैं। हर थोड़ी देर बाद जब मैंने cutting लगाई थी, cutting से लेकर फ्लावरिंग तक मिट्टी इस गमले में कंपोस्ट, रेत, मिट्टी और राइस हस्क यही मिलाकर मैं प्लांटर में भरती हूँ, तो उसी में मैंने इस cutting को लगा दिया था। cutting लगी भी थी, धूप में ही रखा रहा। कभी-कभी बारिशें होती थी तो पानी भी इसमें अच्छे से चला जाता था, लेकिन वेल ड्रेन मिट्टी है तो वो ड्रेन आउट भी हो जाता था। इसी तरह ये कुछ प्लांट्स की शेड में cutting लगी रही, लेकिन प्लांट अच्छे से ग्रो हो गया। मैंने कोई शेड में इसको नहीं रखा है। ये इंडोर प्लांट नहीं है, शेड लविंग प्लांट नहीं है, सनलाइट पसंद करता है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको धूप चाहिए। Four O'clock प्लांट इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये शाम के चार बजे से खिलना शुरू होते हैं। मैंने इसको नाइट में भी कलियां बनते देखा है और नाइट में फ्लावरिंग भी खिलते देखा है, जो सुबह तक सात आठ बजे तक बंद हो जाती हैं। फूल खिलने के बाद दिन भर की तेज़ धूप में ये मुरझा जाते हैं। शाम तक पुराने फूल बंद हो जाते हैं, चार बजे से फिर नए फूल खिलना शुरू हो जाते हैं। ये प्लांट cutting से लगता है, ये तो आप देख ही रहे हैं। इसमें seeds भी आते हैं। अभी तो इसमें देखिए ग्रीन ग्रीन seeds बन रहे हैं फूल के जस्ट नीचे। कुछ दिन बाद यही ब्लैक कलर के हो जाएंगे, तब ये ग्रोथ के लिए हो जाएंगे, तब आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। यह सीड गिरने से न्यू प्लांट बन जाते हैं। दूसरा तरीका इसका ट्यूबर से है, जो इसके नीचे की जड़ें होती हैं उससे भी ग्रोथ होती है।
नाइट में देखिए कितना खूबसूरत इसमें फ्लावर निकला है। ये cutting मैंने जब ली थी तो इसमें दो तरह के फूल खिले हुए थे, लेकिन जब से ये cutting ग्रो हो रही है इसमें येलो ही फूल खिल रहे हैं। लेकिन उस फूल की भी एक ख़ासियत है कि वो पूरा फूल येलो कलर का है, लेकिन उसकी पेटल, हाफ पेटल कह लीजिए या फुल पेटल कह लीजिए, पिंक कलर उस पर आया हुआ है। हो सकता है आगे चलकर इस पर पिंक कलर के फूल भी आ जाएं। ये साथ में लगे रहते हैं, कलर चेंज करते रहते हैं, बिल्कुल अलग ही लुक, एक ही प्लांट पे दो तीन तरह के फूल खिल जाते हैं। पहले भी मैंने इन प्लांट्स को ग्रो किया था, उसमें कभी भी मैंने किसी बीमारी को नहीं देखा, पेस्ट अटैक को नहीं देखा। शायद इसमें पेस्ट अटैक कम ही होता है, अगर हो भी जाता है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। आपको जब इसको cutting से ग्रो करना हो तो उसको पानी में एक दो दिन रख दीजिए, फिर उसके बाद cutting लगाइएगा। आप फूल देख रहे हैं, इसकी हाफ पत्ती पिंक कलर की है। पॉट आप इसको कैसा भी प्रोवाइड कर सकते हैं, छोटे प्लांटर में लगा देंगे तो उसमें भी चलेगा, पूरी फुल ज़मीन में लगा देंगे तो ज़मीन में ये इतना फैलेगा जैसे कि झाड़ी हो कोई। दो तीन फुट तक इसकी हाइट होती है, लेकिन अच्छी स्पेस मिलता है, ग्रोथ अच्छी मिलती है, तो ये खूब खूब फ्लावरिंग करता है, पूरे साल रहता है। फर्टिलाइज़र इसको ज़्यादा नहीं चाहिए, फिर भी अगर बहुत पुराना हो जाए तब आप थोड़ा सा कंपोस्ट गमले की गुड़ाई कर कर ऊपर से एक दो इंच दे सकते हैं। और इस हाफ कलर पेटल्स के लिए आप एक लाइक कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे और भी वीडियो शेयर करूँगी इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।